नमस्कार, सिटी पोस्ट के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं shrikant pratyush. Bihar में लॉकडाउन का आज तीसरा दिन है, काफी इफेक्टिव दिख रहा है। आप देखिए, ये डक, ये है बोरिंग रोड चौराहा, जहां पर आम आदमी से ज्यादा पुलिस वाले दिख रहे हैं, काफी चौकस हैं और हर आने जाने वाले लोगों से पूछताछ कर रहे हैं कि भाई आपको क्या ऐसी इमरजेंसी आ गई है कि आप सड़क पर निकल रहे हैं। तो लोग भी अब मानने लगे हैं, बहुत कम तादाद में लोग नजर आ रहे हैं। ये काफी व्यस्त इलाका है, यहाँ पर ट्रैफिक बहुत ज़्यादा रहता है, लेकिन सड़कें आज वीरान दिख रही हैं। इक्का दुक्का लोग निकल रहे हैं ज़रूरत के सामान खरीदने के लिए। अब देखिए, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। इक्कीस दिनों का लॉकडाउन है तो आपको भयभीत होने की, आतंकित होने की ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत की सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। देखिए, दवा दुकान खुली है, आप दवा ले सकते हैं, लेकिन दवा की दुकान पर भी जाइए तो डिस्टेंस मेंटेन करिए, एक दूसरे से सट कर मत बैठिए। सब्जी की दुकानें भी खुली हैं, सब्जियां भी आ रही हैं, कोई रोक टोक नहीं है। सब्जी की दुकान पर लोग नहीं दिख रहे हैं, तो ये अच्छी बात है। जब सब्जी आपको खरीदना हो तो आप आइए, लेकिन भीड़ से बचिए, सोशल डिस्टेंसिंग से बचिए। ए भाई, आप इतना क्यों आपस में सट रहे हैं आप लोग? नहीं, आप भी सावधानी बरतिए, आप भी सावधानी बरतिए। तो पुलिस वाले दिन रात ड्यूटी पर लगे हुए हैं, कोरोना के खतरे के, संक्रमण के खतरे के बीच में अपनी ड्यूटी निभा रहे हैं। मीडिया वाले भी अपना ड्यूटी निभा रहे हैं, लेकिन पुलिस वालों को सलाह यह है कि वो भी डिस्टेंस मेंटेन करें, एक दूसरे से दूरी बनाकर रखें। क्या दूरी बनाकर रखना जरूरी है, पता है ना?
ठीक ठीक है ठीक है।
आपस में सटिए मत और लोगों से भी दूर से बात करिए।
ठीक है ठीक ठीक है।
तो लोगों से तीन फीट चार फीट की दूरी बनाकर रखनी है, बात करनी है। डिस्टेंस बहुत जरूरी है, सोशल डिस्टेंसिंग ही इस महामारी को रोक सकता है। तो पटना में जो लॉकडाउन है उसका असर दिख रहा है। देखिए, पुलिस वाले हर आने जाने वाले लोगों को रोक रहे हैं और पूछ रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं आप?
डॉक्टर के यहाँ से आ रहे हैं।
डॉक्टर के यहाँ से।
हाँ
कम निकलिए आप लोग।
हाँ हाँ, वो अपने।
तो आप देख रहे हैं, तस्वीर है बोरिंग रोड चौराहा की। पुलिस वाले हर आने जाने वाले लोगों को रोक रहे हैं, पूछ रहे हैं कि कहाँ जा रहे हैं। ज़्यादातर लोग कह रहे हैं कि हम डॉक्टर के यहाँ से आ रहे हैं, डॉक्टर का स्लिप दिखा रहे हैं। लेकिन सिटी पोस्ट की अपील है कि बहुत इमरजेंसी ना हो तो सड़क पर ना निकलें। सोशल डिस्टेंसिंग ही सबसे बचाव का बड़ा माध्यम है और इसका पालन करें, क्योंकि जो लॉकडाउन है इक्कीस दिनों का, ये आपके जीवन को बचाने के लिए है, इसको गंभीरता से लें। आगे पटना की और भी तस्वीर हम दिखाएंगे, डकमला चौराहा चलेंगे और भी जगह पर जाएंगे और दिखाने की कोशिश करेंगे कि लॉकडाउन का क्या असर है पटना में। तो जो भी ज़रूरत की चीज़ें हैं, राशन, किरासन, दवा, सब्जी सब कुछ उपलब्ध है। आपको एक साथ दुकानों पर जाने की जरूरत नहीं है। आप जाइए अगर सब्जी दुकान में तो दूर से ही देखिए कि भीड़ तो नहीं है। जब भीड़ हट जाए तब जाइए, सब्जी खरीदिए। सब्जी को इस्तेमाल करने से पहले उसे ठीक से उबालिए गर्म पानी में और उसके बाद उसके इस्तेमाल करिए। दवा की दुकान पर जाइए, वहाँ भी डिस्टेंस मेंटेन करिए, क्योंकि राशन की दुकानों से खबर आ रही है कि बहुत ज़्यादा भीड़ देखी जा रही है और ये अफवाह फैलाई जा रही है कि राशन मिलेगा नहीं, स्टॉक खत्म हो जाएगा, लेकिन ये गलत है, ये अफवाह है। राशन की कोई कमी नहीं होगी। सरकार ने कालाबाजारी पर रोक लगाने के लिए बारह टीमें पटना में तैनात की हैं और कहीं भी किसी तरह की कोई कमी नहीं होने दी जाएगी। सिटी पोस्ट की ये खबर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए ताकि जागरूकता फैले। जो लोग पैनिक में हैं उनको पता चले कि पैनिक वाली कोई बात नहीं है, केवल सावधानी बरतनी जरूरी है। और लॉकडाउन में जितना घर में आप रहेंगे उतना ही सुरक्षित आप रहेंगे, आपका परिवार रहेगा और आपका राज्य रहेगा।
कर्फ्यू क्या कहलाता है? कर्फ्यू लगा हुआ है, कर्फ्यू क्या कहलाता है? निकल जाएगा सर, निकल जाता है। इतना प्रधानमंत्री ये कर रहे हैं, समझा रहे हैं, बुझा रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, फिर भी आप लोग नहीं मान रहे हैं। हुँ?
कोई ना कोई बहाना चाहिए घूमने के लिए, तफरी करने के लिए। तो लोगों से सिटी पोस्ट की अपील है कि तफरी मत करिए, बहाना मत बनाइए, क्योंकि ये लॉकडाउन आपके जीवन को बचाने के लिए है। इसके साथ खिलवाड़ मत करिए, क्योंकि लोग आ जा रहे हैं, कोई ना कोई बहाना बना रहे हैं। अस्पताल जाने का बहाना कोई बना रहा है, कोई राशन खरीदने का बहाना बना रहा है, तो कोई सब्जी खरीदने का बहाना बना रहा है। देखिए, पुलिस वाले अपनी ड्यूटी पूरी गंभीरता के साथ निभा रहे हैं और नगर निगम की गाड़ियां भी घूम रही हैं, कचरा का उठाव हो रहा है। तो जो सरकार है काफ़ी सतर्क दिख रही है, बचाव के लिए जो भी एहतियाती कदम उठाना चाहिए उठाई जा रही है, लेकिन लोगों को और समझने की ज़रूरत है और ऐसा लॉकडाउन दिखाना है कि पूरा बिहार मिसाल बन जाए दुनिया के लिए, देश के लिए।